Om Tat Sat. ज्ञान भक्ति चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल में हम ज्ञान भक्ति और सनातन धर्म का प्रसाद ग्रहण करते हैं। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। हमारा दंडवत प्रणाम है ब्रह्मांडीय ईश्वरीय शक्ति को, हमारे पूजनीय गुरुदेव श्री Swami Jyotirmayananda जी महाराज को, सब संतों और शास्त्रों को और आप सब में विद्यमान परमेश्वर को। आज के सत्संग में हम गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित Padma Puran के Shrishti Khand का श्रवण करेंगे। अभी हम Ganga जी की महिमा का वर्णन कर रहे हैं। जो मनुष्य Ganga तीर की मिट्टी अपने मस्तक पर धारण करता है, वह Ganga में स्नान किए बिना ही सब पापों से मुक्त हो जाता है। Ganga जल की लहरों से सटकर बहने वाली वायु यदि किसी के शरीर का स्पर्श करती है तो वह घोर पाप से शुद्ध होकर अक्षय स्वर्ग का उपभोग करता है। मनुष्य की हड्डी जब तक Ganga जी के जल में पड़ी रहती है, उतने ही हजार वर्षों तक वह स्वर्गलोक में प्रतिष्ठित होता है। माता पिता, बंधु बांधव, अनाथ तथा गुरुजनों की हड्डी Ganga जी में गिराने से मनुष्य कभी स्वर्ग में भ्रष्ट नहीं होता। जो मानव अपने पितरों की हड्डियों के टुकड़े बटोर कर उन्हें Ganga जी में डालने के लिए ले जाता है, वे पग पग पर अश्वमेध के यज्ञ का फल प्राप्त करता है। Ganga तीर पर बसे हुए गांव, पशु पक्षी, कीड़े मकोड़े और चर अचर सभी प्राणी धन्य हैं। विप्रवरो, जो Ganga जी से एक कोस भीतर प्राण त्याग करते हैं, वे मनुष्य देवता ही हैं। उससे बाहर के मनुष्य ही इस पृथ्वी पर मानव हैं। Ganga स्नान के लिए यात्रा करता हुआ यदि कोई मार्ग में ही मर जाता है तो वह भी स्वर्ग को प्राप्त होता है। ब्राह्मणों, जो लोग Ganga जी की यात्रा करने वाले मनुष्यों को वहां का मार्ग बता देते हैं, उन्हें भी परम पुण्य की प्राप्ति होती है और वे भी Ganga स्नान का फल पा लेते हैं। जो पाखंडियों के संसर्ग से विचार शक्ति खो बैठने के कारण Ganga जी की निंदा करते हैं, वे घोर नरक में पड़ते हैं तथा वहां से फिर कभी उनका उद्धार होना कठिन है। जो सैकड़ों योजन दूर से भी Ganga Ganga कहता है, वे सब पापों से मुक्त होकर श्री Vishnu लोक को प्राप्त हो जाता है। जो मनुष्य कभी Ganga जी में स्नान के लिए नहीं गए हैं, वे अंधे और पंगु के समान हैं। उनका इस संसार में जन्म लेना व्यर्थ है। जो Ganga जी के नाम का कीर्तन नहीं करते, वे नराधम जड़ के समान हैं। जो लोग श्रद्धा के साथ Ganga जी के महात्म्य का पठन पाठन करते हैं, वे धीर पुरुष स्वर्ग को जाते हैं और पितरों तथा गुरुओं का उद्धार कर देते हैं। जो पुरुष Ganga जी की यात्रा करने वाले लोगों को राह खर्च के लिए अपनी शक्ति के अनुसार धन देता है, उसे भी Ganga जी में स्नान करने का फल मिलता है। दूसरे के खर्च से जाने वाले को स्नान का जितना फल मिलता है, उससे दूना फल खर्च देकर भेजने वाले को प्राप्त होता है। इच्छा से या अनिच्छा से, किसी के भेजने से या दूसरे की सेवा के से भी जो भी परम पवित्र Ganga जी की यात्रा करता है, वे देवताओं के लोक में ही जाता है। ब्राह्मणों ने पूछा, व्यास जी, हमने आपके मुंह से Ganga जी के गुणों का अत्यंत पवित्र कीर्तन सुना। अब हम ये जानना चाहते हैं कि Ganga जी कैसे इस रूप में प्रकट हुई, इनका स्वरूप क्या है तथा ये क्यों अत्यंत पावन मानी गई हैं। व्यास जी बोले, द्विजवरो सुनो, मैं एक परम पवित्र प्राचीन कथा सुनाता हूँ। प्राचीन काल की बात है, मुनि श्रेष्ठ नारद जी ने ब्रह्मलोक में जाकर त्रिलोक पावन ब्रह्मा जी को नमस्कार किया और पूछा, तात, आपने ऐसी कौन सी वस्तु उत्पन्न की है जो भगवान शंकर और श्री Vishnu को भी अत्यंत प्रिय हो तथा जो भूतल पर सब लोगों का हित करने के लिए अभीष्ट मानी गई है? ब्रह्मा जी ने कहा, बेटा, पूर्व काल में सृष्टि आरंभ करते समय मैंने मूर्तिमती प्रकृति से कहा, देवी, तुम संपूर्ण लोकों का आदि कारण बनो, मैं तुमसे ही संसार की सृष्टि आरंभ करूंगा। ये सुनकर परा प्रकृति सात स्वरूपों में अभिव्यक्त हुई। गायत्री, वाग्देवी अर्थात सरस्वती, सब प्रकार के धन धान्य प्रदान करने वाली lakshmi, ज्ञान विद्या स्वरूपा उमा देवी, शक्ति बीजा तपस्विनी और धर्म द्रवा, ये ही सात परा प्रकृति के स्वरूप हैं। इनमें गायत्री से संपूर्ण वेद प्रकट हुए हैं और वेद से सारे जगत की स्थिति है। स्वस्ति, स्वाहा, स्वधा और दीक्षा ये भी गायत्री से ही उत्पन्न मानी गई हैं। अतः यज्ञ में मात्र का आदि के साथ सदा ही गायत्री का उच्चारण करना चाहिए। भारती सरस्वती सब लोगों के मुख और हृदय में स्थित है तथा वे ही समस्त शास्त्रों में धर्म का उपदेश करती हैं। तीसरी प्रकृति lakshmi है, जिनके वस्त्र और आभूषणों की राशि प्रकट हुई है। सुख और त्रिभुवन का राज्य भी उन्हीं की ही then है। इसी से वे भगवान श्री Vishnu की प्रियतमा हैं। चौथी प्रकृति उमा के द्वारा ही संसार में भगवान शंकर के स्वरूप का ज्ञान होता है। अतः उमा को ज्ञान की जननी ब्रह्म विद्या समझना चाहिए।
वे भगवान शिव के आधे अंग में निवास करती हैं। शक्ति बीजा नाम की जो पांचवी प्रकृति है, वे अत्यंत उग्र और समूचे विश्व को मोह में डालने वाली है। समस्त लोकों में वही जगत का पालन और संहार करती है। तपस्विनी तपस्या की अधिष्ठात्री देवी है। सातवीं प्रकृति धर्म द्रवा है, जो सब धर्मों में प्रतिष्ठित है। उसे सबसे श्रेष्ठ देखकर मैंने अपने कमंडलू में धारण कर लिया। फिर परम प्रभावशाली भगवान श्री Vishnu ने बलि के यज्ञ के समय इसे प्रकट किया। उनके दोनों चरणों से संपूर्ण महीतल व्याप्त हो गया था। उनमें से एक चरण आकाश एवं ब्रह्मांड को भेद कर मेरे सामने स्थित हुआ। उस समय मैंने कमंडलू के जल से उस चरण का पूजन किया। उस चरण को धोकर जब मैं पूजन कर चुका, तब उसका धोवन हेमकूट पर्वत पर गिरा। वहां से भगवान शंकर के पास पहुंचकर वह जल Ganga के रूप में उनकी जटा में स्थित हुआ। Ganga बहुत काल तक उनकी जटा में ही भ्रमण करती रही। तत्पश्चात महाराज भगीरथी ने भगवान शंकर की आराधना करके Ganga को पृथ्वी पर उतारा। वे तीन धाराओं में प्रकट होकर तीनों लोकों में गईं, इसीलिए संसार में त्रिस्रोता नाम से विख्यात हुई। शिव, ब्रह्मा और Vishnu तीनों देवताओं के संयोग से पवित्र होकर वे त्रिभुवन को पावन करती हैं। भगवती भागीरथी का आश्रय लेकर मनुष्य संपूर्ण धर्मों का फल प्राप्त करता है। पाठ, यज्ञ, मंत्र, होम और देवार्चन आदि समस्त शुभ कर्मों से भी जीव को वह गति नहीं मिलती जो श्री Ganga जी के सेवन प्राप्त से होती है। Ganga जी के सेवन से बढ़कर धर्म साधन का दूसरा कोई उपाय नहीं है। इसीलिए नारद, तुम भी Ganga जी का आश्रय लो। हड्डियों में Ganga जी के जल का स्पर्श होने से सा-, राजा सगर के पुत्र अपने पितरों तथा वंशजों के साथ स्वर्गलोक को पहुंच गए। व्यास जी कहते हैं, मुनि श्रेष्ठ, नारद ब्रह्मा जी के मुख से यह बात सुनकर Ganga द्वार में गए, हरिद्वार में, और वहां तपस्या करके ब्रह्मा जी के समान हो गए। Ganga जी सर्वत्र सुलभ होने पर भी Ganga द्वार, प्रयाग और Ganga सागर संगम, इन तीनों स्थानों में दुर्लभ है। वहां इनकी प्राप्ति बड़े भाग्य से होती है। वहां तीन रात्रि या एक रात निवास करने से भी मनुष्य परम गति को प्राप्त होता है। इसीलिए धर्मज्ञ ब्राह्मणों, सब प्रकार से प्रयत्न करके तुम लोग परम कल्याणमयी भगवती भागीरथी के तीर पर जाओ। विशेषतः इस कली काल में सत्वगुण से रहित मनुष्यों को कष्ट से छुड़ाने और मोक्ष प्रदान करने वाली Ganga जी ही हैं। Ganga जी के सेवन से अनंत पुण्य का उदय होता है।
पुलत्स्य जी कहते हैं, भीष्म तदनंतर वे ब्राह्मण व्यास जी की कल्याणमयी वाणी सुनकर बड़े प्रसन्न हुए और Ganga जी के तट पर तपस्या करके मोक्ष मार्ग को पा गए। जो मनुष्य इस उत्तम परम पवित्र उपाख्यान का श्रवण करता है, वे समस्त दुख राशि से पार हो जाता है तथा इसे, उसे Ganga जी में स्नान करने का ही फल मिलता है। एक बार भी इस प्रसंग का पाठ करने पर संपूर्ण यज्ञों का फल मिल जाता है। जो Ganga जी के तट पर ही दान, जप, ध्यान, स्तोत्र, मंत्र और देवार्चन आदि कर्म कराता है, उसे अनंत फल की प्राप्ति होती है। ओम नमो भगवते vaasudevaya, हर हर गंगे। तो इस सत्संग को हम कल, कल के सत्संग में गणेश जी की महिमा और उनकी स्तुति एवं पूजा के फल का श्रवण करेंगे। आप सबको Swami Nikhilananda का प्रणाम। हरि Om Tat Sat.